हेलो स्टुनेंट्स वेरी गुड मॉर्निंग तो व्यू वेलकम तो काटोग्राफिया एस ए रिवलिशन इन इंडिन एजुकेशन आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही स्पेशल सेशन लेके आया हूं वह स्पेशल सेशन क्या होने वाला है उससे पहले हम थोड़ी बा एक स्पेशु पल्लस वक्राइब स्बाब्स nawc सी लिए ओफिशल वेब साई ऑस्पेश से रिलेटिद आपकी टू-H 도्रकिंटिक डाटा एन्टिक पुर्य साइट आपको अच्छे से से बात बाद हैं बीटो एंप सीरी बीटो मैं स्पिस में चया है आपको map के through काफी साली चीज़े cover कराए जाएगी इसमें आपको 500 प्लस maps आपको provide किये जाएंगे जिससे आपकी photogenic memory का use होगा और आपकी learning capability increase होगी and the third module is NCRT mind maps guys NCRT आप लोगों को पता ही होगा कि NCRT UPSC के लिए बेस है बहुत ही important book होती है NCRT काफी important books होती है NCRT UPSC के लिए लेकिन तब भी काफी सारे students इसका revision कर नहीं करते जनरली वह बस एक बारी पढ़ते हैं और फिर छोड़ देते हैं लेकिन NCRT का revision बहुत जरूरी होता है और in mind maps के थूर अगर आप करोगे तो revision बहुत जल्दी हो जाएगा और आपको काफी retain करने में काफी help मिलेगी and the third and the fourth is the current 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 capsules and students and guys आप लोगों को पता होगा कि UPSC exam के लिए current कितना important होता है आप कोई सा भी UPSC exam जो भी exam conduct कराती है उसके लिए अगर आप current prepared नहीं करके जा रहे तो मान लीजे कि आपका selection नहीं होगा यह पहले से ही आप मान के चले कि आपका selection नहीं होगा current इतना important होता है UPSC exam के लिए और 5th pointer है 5th आपको module मिलेगा UPSC mega pointers यह वह pointers है जो की pre specific आपके लिए बनाए गए है जो 4 October को आपका pre आ रहा है उसके लिए pointers बनाए गए है highly UPSC को focus में रखें इसमें आपको 30 questions की return guarantee दी जाती है कि 30 questions हमारी इस module से आपके आएंगे अगर नहीं आते हैं तो हम आपके पैसे वापस कर दी जाएगे 30 questions की return guarantee है with money back guarantee and यह बहुत ही एक मामुली सी कीमत पर है 4000 ओके 3999 पर कार्टोग्राफिया आपके लिए second जो course लेके आया है वो है UPSC 60 days crash course साथ दिन और यूपी और जैसा कि आपको पता होगा यूपी PCS में 150 questions हाते है 200 मास्के जिसमें से कार्टोग्राफिया आएस आपको 90 questions की return guarantee देता है इसमें भी आपको map की help से and official website cover करके सब कुछ कराए जाएगा ऐसा नहीं है कि इसमें official website cover नहीं कराए जाए कि नहां UPSC का अलग standard है and UPSC का अलग standard है ठीक है इसमें भी आपको map की help से काफी सारी चीजे कराए जाएंगी जिससे कि आपको return करने में help मिलेगी इसमें आपको 90 questions की return guarantee मिल रही है और यह आपको 4999 में available होता है अभी इंडिपेंडेंस डे सेल चल रहे है जल्दी से जाकर यह ले लिजिए और benefit के लिए और अपने 90 questions को log करें इसका benefit लिजे ठीक है चलिए अब हम अपने session पर चलते हैं बिना किसी देरी के आज आपके लिए special session क्यों है आज का session आपके लिए special इसलिए है चोंकि आज मैं आपके लिए OWC and B2M की combined class लेके आया हूँ सबसे पहले तो मैंने सोचा था कि B2M की ही लूँ लेकिन फिर मैंने topic देखा topic था biosphere reserve तो जब मैं इसके international scenario पर दिख गया तो मेरे को मिला man and biosphere program क्या मिलता है आपको man and biosphere program तो इसको cover करना ज़रूरी था इसके लिए मैं आपके लिए भी OWC भी ले ठीक है तो चलिए बिना किसी देरी के चलते है UNESCO UNESCO का यह एक program है man and biosphere program सों कर लेते हैं आपके अच्छी visibility के लिए चलिए गाइज यूनिसको का यह program है man and biosphere program यूनिसको की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जब यूनिसको का नाम आए तो यूनिसको की full form देख लेते हैं most of the students को यही नहीं पता होता कि इसकी full form क्या है इसकी full form है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization क्या है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization यह 1945 में बनाए गई थी और इसका headquarter है पैरिस में और पैरिस students पैरिस किस देश की राजधानी है यह आप मेरे को comment section में बताओ किस कांट्री की capital है पैरिस ठीक है ओके तो अब हम आगे चलते हैं UNESCO की हमने full form देख ली एंड इसका foundation एंड इसका headquarter भी देख लिया इसके बाद हम आगे चलते हैं UNESCO ने एक एक प्रोग्राम लॉंच किया 1971 में UNESCO ने 1971 में एक प्रोग्राम लॉंच किया मैं एंड बायस्फेर प्रोग्राम क्यों लॉंच किया एक्चली जो वर्ल्ड है जो हमारी अर्थ है इस पर काफी सारा काफी पॉल्यूशन होए जा रहा है काफी सारी एन्वार्मेंट की जो चीज़े जो डिग्रेड हो रही है लेक्स होगे काफी सारे बायस्फेर रिजर्व है बायस्फेर से जो की डिग्रेड हो रहे है तो इसी लिए UNESCO ने मैं एंड बायस्फेर प्रोग्राम निकाला 1971 में यह एक इंटर गॉर्मेंटल साइन्टिफिक प्रोग्राम है जिसका एम क्या है जिसका एम है कि पीपल और जो उनका एन्वार्मेंट है उसके बीच में जो रिलेशन्शिप है उसको एनहेंस करें साइन्टिफिक बेसिस पे उसको एनहेंस करें ठीक है यह है इसका एम अब इससे फ socially and culturally appropriate होगी मतलब कि यह socially ना तो किसी को हाम करेगी और ना ही उनके जो culture है जो culture है उसको ठेस पहुचाएगी ठीक है socially and culturally appropriate यह approaches होगी और जब हम बात कर रहें environment से रिलेटिट तो environment sustainable होना तो बनता ही है ठीक है environment sustainable होना तो बनता ही है कि यह approaches economic development से related approaches जो है वो sustainable होगी ही होगी okay and man and biosphere program जो है एक चीज और promote करता है वो क्या करता है वो करता है exchange and transfer of knowledge exchange and transfer of knowledge related to environment problem and solution यह सिर्फ जो environment से related problems होईगी solutions होईगी उन्हीं की ही knowledge को यह exchange करेंगे और transfer करेंगे ना कि कोई और knowledge जैसे कि बंब बनाने की technique नहीं देंगे यह लोग ठीक है ना या फिर रोबोट बनाने की technique नहीं देंगे और नहीं कोई science and tech से related टेक्निक की आपको rocket कैसे बनाने चाहिए जो भी environment से related problem आ रहे है उनका क्या solution है उनसे related exchange और exchange and transfer of knowledge को यह promote करता है मैंने इन बाइस्फर program ठीक है और एक चीज और करता है मैंने इन बाइस्फर program वो क्या है prediction यह प्रिडिक्ट करता है कि आपका आज का action जो आज एक्षन ले रहे है उसका आने वाले जो वर्ल्ड है आने वाले जो कल है उस पे क्या consequences पढ़ेंगे क्या consequences होएगे आपके आज की एक्षन से कल के वर्ल्ड पे ठीक है इससे क्या होगा इससे यह होगा जैसे कि आपको कुछ पता चल जाए कि हां जैसे आपको पता चल जाए कि आने वाले साल में खतम होने वाला है तो अब क्या हो रहा है कि उसको सस्टेनेबली यूज करें सस्टेनेबली यूज मतलब कि उसको ऐसे यूज करें कि आपकी जो आने वाली जनरेशन है वह भी उसका फायदा उठा पाए तो यह तो यह किन-किन के लिए बैनिफिशल होगा यह बहुत हुमन पॉपुलेशन एंड एंवार्मेंट के लिए भी बैनिफिशल होगा तो च्छा बढ़ा भी आपने अभी आपने यूनिस को के बारे में देखा थोड़ा सा फुल फॉर्म क्या होती है कब एस्टैबलीश हुआ है इसके बारे में यून बैनी मिलेगी क्या होगा और क्या है मैं इंडैसफर पोगरम यह सब अब तक आपने देखा आप हुम्हुम हम तो कि मेन गवर्निंग बॉडी देखने से पहले हम वीजंप चलते हैं मैं इन बासफरी प्रोग्राम का वीजन क्या हाइः वीजञ होता है लॉंग टम वीजन क्या वीजंट है तो के इसका वीजन है कि एक एसा वीर्ट कारणा है जहां पर पीपल जो है ओप्रेयल आपने एनवर्मेंट के रिलेटिड अपने जो उनका कॉमन फ्यूचर है उसके रिलेटिड वो कॉन्शेसे ओए और जो उनका इंट्रैक्षन में प्लेनर के साथ वह और वो सामूहिक कारे करें एक ऐसी स्चाइटी बनाने के लिए एक ऐसी Σोसाइटी बनाए सामूहिक कारे से जो की संपन पूरी तरह से शंपन हो Swyprosy society in harmony with the biosphere this is the vision of man and biosphere program a world where people are conscious of their common future and their interaction with planet and act accordingly to build thriving society in harmony within the Biosphere एक क्लियर है सबको चलो अब हम मैंने बाइस्फर प्रोग्राम के थोड़ा बॉडी देख लेते हैं कौन-कौन सी उसकी बॉडी में गवर्निंग बॉडी सबसे पहले आती है में गवर्निंग बॉडी है इसकी इंटरनाशनल कॉडिनेटिंग नकनू uniform यह इनचनल कॉडिनेटिंग काउंसिल। और इसको जो इडवाइस करने के लिए इसको एक्सक्राजनाह इसदू राव बॉडी कमीयटी एंड सेकți country इंटे इंटरनाशनल इस पोर एडवाइजिस टू मैंने बाइस फिर प्रोग्राम एंड जो इस्जी इंटरनेशनल सपोर्ट ग्रूप वो कौन सी एडवाइज प्रोवाइज करता है एक मैड रिडेक्शन प्लैन है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए क्या-क्या एडवाइज चाहिए वो सब इंटरनेशन सपोर्ट कर गुरूप प्रोवाइड करता है मैं रइंड बाइस फ्रोग्राम को को कि प्लियर है कि एड़ा है । अब चलिए इस पेज पर आपने क्या क्या देखा के एक तो आपने देखा और में गवर्निंग बोडी कौन सी हा दो एडवाइसरी बोडी कौन सी हम इंड ब है अब हम बात करते हैं मेशन की एक सेकंड काई एक सेकंड कि अब है कि अब है कि अब है कि यह क्लियर चलिए आगे चलते हैं मिशन की हम बात करते हैं कि जो मैंनेंड बायस्फिर कि प्रोगालमरय सबसे पहले हम दिखते हैं हैसका जो थो तौ़जंट फिप्टीन से दूथार। इसका जोनम्बाएंगार पॉइंट्न बाद सिकनमेट के लिए व्वय ह Dual State मेंट मॉडल looks और जो sustainable development के जो model है उसको develop करना है और strengthen करना है with the help of WNBR, WNBR क्या World Network of Biosphere Reserve, ठीक है? कि जो भी आपका sustainable development के models है, उनको develop करना है और strengthen करना है किसकी help से WNBR उसमें help करेगा, ठीक है? And the second is sustainable development को achieve करने के लिए जो member states है इस man and bias for program के member state और stakeholder है, उनकी help करना बहुत अच्छी बात है कि जो भी इसके members है, उनकी help करनी है sustainable development goal अचीव करने के लिए, लेकिन ये बात तो बोल दी, ठीक है? लेकिन ये करेंगे कैसे? by sharing experience, by sharing experiences, technologies and innovations कैसे कैसे? by sharing experiences, technologies and innovations, ओके? तो इसमें आपको साफ साफ पता चल रहा होगा कि ये जो sharing करेगा कौन, साफ बात है, एक developed country जो होएगी, उसी के पास ही experience होगा, technologies होगे, और innovations होगे, as compared to developing and underdeveloped countries, तो साफ सिधी बात है कि जहां तक है, developed countries ही help करेगी, ओके? WNBR के वावार में हम आगे बात करेंगे, world network of biosphere reserve, ओके? अब आगे चलते है, man and biosphere reserve की क्या-क्या strategies है, और क्या इनके road maps है, ये कहां defined है, इसके लिए तीन documents निकाले हैं इनोंने, the number one is man and biosphere strategy 2015 to 25, okay? 2015 to 25 man and biosphere strategy and the second one is इसी के अंदर ही second and third है, Lima declaration, अब तक आपने जो देखा है, अब तक आपने जो vision देखा, man and biosphere program का vision देखा है ये सब कहां defined है, ये सब कहां पर defined है, ये सब लीमा declaration के अंदर ही defined है, और लीमा declaration के अंदर ही वो सारी चीजे defined है, जो man and biosphere को implement करने के लिए चाहिए, कि कैसे कैसे, क्या-क्या action required है, क्या-क्या implementations करनी है, वो सब लीमा declaration के अंदर ही defined है, ठीक है, इसलिए लीमा declaration काफी important document है, इसके बाद हम चलते है, major activities और project के तरफ, जो man and biosphere reserve की जो projects अभी चल रहे है, अफ्रीका continent में सब से हम पहले हम चलते हैं, यहाँ पे हम तीन, अफ्रीका में हम majorly तीन biosphere reserve देखेंगे, तीन project देखेंगे, number one is biosphere and heritage of lake chad, lake chad अफ्रीका के एक बहुत ही important lake है, जो कि एक बहुत historic importance रखती है वहाँ के लिए भी, ऐसा देखा गया कि 1963 से 1998 के जो काल है, जो time period है, इस time पे 95% यह lake जो है, श्रेंक हो चुकिया है, गायब हो चुकिया है, सिकुड चुकिया है, मतलब कि 5% बची थी 1998 पे, तो सोच लिजे क्या हाल हुआ होगा इस lake का, ओके और जो यह lake chad है, यह चार country से घिरी भी है, कौन-कौन सी chad, Cameroon, Niger and Nigeria, तो चलो हम इन country को देख लेते हैं सबसे पहले map पे, कहा हैं यह country देखें, यह है lake chad, ओके, यह है lake chad, यह पूरी है lake chad, ओके, यहाँ पे कौन-कौन सी country है, एक तो chad country है, Niger, Nigeria and Cameroon, clear है सबको, visible है सबको, chad, Niger, Nigeria and Cameroon, तो चलिए, अब हम second project पे चलते हैं, second project है, green economy in biosphere reserve project, यह हमारी तीन country में चल रहा है, अफ्रीका की, कौन-कौन सी country है, गाना, Nigeria and Tanzania, कौन सा project है, green economy in biosphere reserve project, चलिए, यह countries भी देख लेते हैं, कहां-कहां पे है, number one की बात करी है, हमने गाना, गाना देखो, Nigeria के left में ही है, यह ही गाना, ठीक है, and, कहां-कहां चल रहे है, घाना, Nigeria और Tanzania, तंजानिया कहां है, है, गाइस, यह रहा, तंजानिया, ठीक है, तंजानिया में एक बहुत ही important mountain है, वह आप में को comment section में बताए, क्या है वह अगर आपने gts and andreas खेली होगी, तो उसमें भी, वह उस mountain का काफी बारी नाम लेते है, शाद gts and andreas यह, ओके, आप में कमेंट section में बताए, कौन सी वह mountain है, तो चलिए, अब हम आगे चलते है, और थर्ड जो project चल रहा है, वह है no plastic a small gesture in our hand, यह कहां चल रहा है, साओ टॉम, अटॉ में पिंस अब होगा है का इस एक यह साडूम, अपिंस कर डिया यह जूं कर दिकंज होर, साव टॉमौ एंड्ट ब्रिंसएप क्लियर है सबको तो चली अब हम एश्या की दरफ चलते हैं एश्या इंड पैसिफिक रीजन में कौन सा प्रोजेट चल रहा है युनिस्को का युनिस्को मैंन इंड बायस्फिर प्रोग्राम का ठीक है यह जो प्रोजेक्ट है वह है युन करना है और वहां पर new agricultural projects लाने है और अब यह जो न्यू अग्रिकल्ट्र प्रोजेक्ट्स आएंगे इनके लिए farmers को कुछ training भी देनी पड़ेगी तो इसमें training भी provide कराए जाएगी और जो भी आपके rural villages है उनको shift करना है किसकी तरफ urbanized rural village की तरफ ठीक है यह है इसका में अब्जेक्टिव इंडिया में मतलब एश्या में कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है यूनिस्को चिक गुरूप एंड बाइस्फेर इंटिग्रेटिड रूर्ड अर्बनाइजेशन प्रोग्राम अब कोई environment के लिए अच्छा करता है बाइस फेर रिजर्व से रिलेटिड कुछ काम अच्छे करता है तो government जो यूनिस्को है यूनिस्को उनको कुछ प्राइज भी देती है जैसे कि तीन प्राइज यूनिस्को ने निकाले हुए है एक है यूनिस्को सुल्तान काबूस प्राइज फॉर एंवर्मेंटल कंजर्वेशन यह काफी इंपोर्टेंट प्राइज है इस टाइम के लिए चोंकि यह एक इंडिया को मिला है 2019 में किसको दो मिला यह अशोगा ट्रस्ट को ठीक है सेकैंड जो अवर्ड है वो है मैब यंग साइन्टिस्ट अवर्ड यह जनर ली इसके लिए 10 साइन्टिस्ट को चूझ किया जाता है देने के लिए लेकिन 2019 में अभी तक 7 विनर्स को ही चूझ किया है ठीक है and the third prize is Michael Battis Award for Biosphere Reserve Management third is Michael Battis Award for Biosphere Reserve 2019 में Joss Centiso को दिया गया है यह महिला है और यह स्पेइन से बिलोंग करती है ठीक है Joss Centiso यह तीन awards UNESCO को निकालता है कौन-कौन से UNESCO सुल्तान काबूस प्राइस फॉर अन्वर्मेंटल कंजर्वेशन जो अशो का ट्रॉस्ट को दिया गया है मैन मैनन बाइस फिर यंग सैंटिस्ट आवर्ड जो की यंग सैंटिस्ट को दिया जाता है जनरली 10 सैंटिस्ट होते हैं लेकिन इस बार 7 को दिया गया है and the third one is Michael Battis Award for Biosphere Reserve Management and यह इस बार जो सैंटिस्ट को दिया गया है ओके अब हम WNBR की तरफ आते हैं वर्ड नेटवर्क और बाइस फेर रिजर्व बेसिकली यह वह इंटरनेशनल टूल है जिसकी हैप से पूरे वर्ल्ड में जो जितने भी बाइस फेर रिजर्व यूनिसकों के अंडर है उनको मैनेजर किया जाता है ठीक है वहां पर क्या क्या सस्टेनिबल डैवलप एप्रोच होनी चाहिए उन सब को डैवलप किया जाता है और एंड़िया जाता है जाता है एंड इट कंसिस्ट टानेमिक अंडिकिव नेट्वर्क औफ तैस्ट आउब चैकरता है नोस्ट सब क्या करता है नोसट साउट this is among biosphere reserve okay तो चलिए अब हम आगे चलते है और एंड जो WNBR यह वो बॉड़ी है जो की आइडेंटिफाइ करती है कि कौन से Biosphere Reserve जो है वो यूनिस को गेंडर आने चाहिए तो चलिए अब हम देखते हैं कितने Biosphere Reserve है जो की यूनिस को गेंडर है जैसे कि शायद मैंने भी आपको पहले ही बताया है कि 701 Biosphere Reserve जो है वो यूनिस को के अंडर आते है और यह 124 कंट्रीज में है ठीक है 124 कंट्रीज में है इसमें जो सबसे कम Biosphere Reserve किस एरिया में है वो है अरब स्टेट्स में और यह 33 एंड सबसे मैक्सिमम है जो सबसे जादा है वह है यूरोप और नौर्थ अमेरिका में 302 है इस अब बात करते हैं आप जो है वह कौन-कौन से ecosystem है कौन-कौन से ecosystems को protect करता है इसके अंदर कौन-कौन से ecosystem आती है जनरली लोग सोचते है कि सिर्फ forest का area आता है ऐसा नहीं है इसमें काफी सारे area आते जैसे कि dry land mangroves marine coastal and island area mountain सवाना ट्रोपिकल फोरेस्ट एंड वेड्लेंड ठीक है यह सब इको सिस्टम बाइस फिर रिजर्व के अंदर आते हैं अगर हम इसमें ड्राइलेंड की बात करें तो 70 साइट जो है वह जो 70 साइट से मैप की मैंन बाइस फिर प्रोग्राम की वह ड्राइलेंड एरिया कवर कर होती है and second is mangrove mangrove क्या होते है guys mangrove वह एरिया होते है जो लैंड और सी जहां पर मिल रहे होते हैं वहां उस एरिया पर मैंग्रूप बनते हैं और यह बहुत ही इंपोर्टेंड होते हैं किसी भी कॉस्टल रिजन के लिए और यह देखा गया कि 1980 से अब तक 20% जो मैंग्रू सब्सेंट रौर्ट के वह लॉस्ट हो चुके है and इसके बाद हम चलते हैं Marine Coast and Island Areas पे एक यह Ecosystem है, इसके बाद है Mountains, Mountains क्या है, Mountains जो भी Earth की surface है जो भी Earth का Terrrestrial surface है उसके 25 percent क्या है Mountain है और इसी 25% में जो Home है 25 परसट ग्लोबल प्रपॉपुलेशं का होम भी है और सवाना सवाना स्वाना क्या है गाई्ट हुते हैं और झाफिग्थ ग्रास लumbled होगा और यह सवाना यह आप में करने कर यह hexy पहए को कमेंट सेक्शन में बताईए सती है नेक्स पे चलते हैं प्रपिकल फोरेस्ट ट्रोपिकल फोरेस्ट ट्रोपिक एरिया में होते हैं आपको पता होगा जैसे कि Amazon rainforest ठीक है एंड इसके बाद है वैट लेंड वैट लेंड वह एरिया होता है जो कि कभी ना कभी पानी के अंडर आता ही आता है seasonally या permanently हमेंशा पानी के अंदर रहता है water से गिरवा है जैसे कि और यह आज कल लॉश्ट हो रहा है क्यों कि pollution भढ़ रहा है सारा pollution वहीं जाता है wetlands में exploitation हो रहा है climate change हो रहा है climate change हो रहा है तो temperature बढ़ रहा है temperature बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है जो water body है वह सूख रही है एंड इसके बाद क्या है human population growth से भी यह कम होते जा रहे हैं अब जो wetlands है उनकी conservation के लिए convention है रामसार convention इसको हम अलग से बाद में देखेंगे चीक है चलिए तो गाइस यह मैप है इंडिया का जिसमें आपको सारे biosphere reserve बताया हूए है इंडिया के इंडिया में 18 biosphere इसरे रेजर लेकिन क्या यह सारे biosphere reserve units के अंदर आते है नहीं उसर्फ 11 इसरव और लेकिन total अब जो जो हो 18 है ठीक है अब कौन-kौन से biosphere reserve है कौन-कौन से बाइस फेर रिजर्व फर्स्ट बाइस रिजर्व कौन सा है लास्ट कौन सा है वह हम सब देखेंगे लेकिन उससे पहले हम बाइस फेर रिजर्व के बारे में कुछ बात कर लेता है कि इसके एरिया के बारे में बात कर लेते हैं बाइस फेर रिजर्व जो होगा तीन पार्ट होता है यहां पर जो स्प्रो हिंटीस्ट है वो सिर्फ लिमीटर लेके जा सकते रिसार्च वगईर. इसे अरिप बफर जोन यह वाला एक इसके भार का एरिया यह बफर जोन अब बफर जोन में चाहे कुछ लिमिटेड एक्टिविटीज की पर्मिशन होती है जैसे कि यहां टूरिजम को परमिट कर देते हैं लेकिन वह भी कुछ लिमिटेड ठीक है एंड रिसर्च एड्यू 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 केशन एक्टिविटीज तो यहां तो होएगी जब को जोन में हो रहे है तो यहां होना भी बहंता ही है एक सेकड़ काईज एक सेकेड और ओके और यहां पर फिशिंग एंड ग्रेजिंग की भी परमिशन है तो चलिए एंड इसके बाहर का जो एरिया है वह है ट्रांजिशन जोन यह वाला एरिया है ट्रांजिशन जोन इसको हम मैनिपलेटिंग जोन भी बोलते है यह आउटर मॉस्ट पार्ट होता है किसी भी बा और इस एरिया एंड हुमएन सेटलमेंट mit को बियांट है ओकई कि तो चलिए अब हम देखते हैं functions of biosphere reserve क्या है functions है सबसे पहले है conservation conservation किस-किस का main focus होता है landscape and ecosystem का अगर हम main focus रखते है landscape and ecosystem पे तो directly और indirectly indirectly हम बात करते हैं species and genetic resource का भी conservation होता ही होता है इसके बाद यह development में भी help करते हैं जैसे promote करते economic and sustainable human development को और logistic support को भी है system logistic support system को भी help करते हैं कैसे research and analyzing में तो चलिए अब हम अपने map पे आते हैं biosphere reserve पे इंडिया में total 18 biosphere reserve है जिसमें से 11 जो है वो 11 biosphere जो है वो UNESCO के अंडर है ठीक है अब UNESCO के अंडर यहां पे कौन-कौन से है जो रैड मार्क से जो ऐसे रैड मार्क से बॉर्डर्ड है वो है UNESCO के अंडर ठीक है तो चलिए अब हम start करते हैं biosphere reserve इंडिया के सबसे पहले हम देखेंगे सबसे first biosphere reserve कौन से बना है आया 2000 में 2000 में यह यह यूनिसको के अंडर आया थीन स्टेट्स है और यहां पर एक एडिशनल इंफर्मेशन मैं देता हुआ जाओंगो कि यहां पर कौन सी critically endangered species जो फाउन होती है यहां पर critically endangered species निलगरी थार एंड लाइन तेल्ट मकैक क्लिर है सबको निलगरी थार एंड लाइन तेल मकैक चलिए अब हम first हमने देख लिया आप हम लाइन वाइस देखते है सबसे उपर से हम स्टार्ट करते है सबसे उपर है कोल डैजर्ट जो है हिमाच यहां पर critically endangered है इसी के नीचे हिमाचर प्रदेश के नीचे ही है यह वाला एरिया है गाइस उत्राखंड उत्राखंड में नंदा देवी बाइस फेर रिजर्व है यह इंडिया का सेकिंड बाइस फेर रिजर्व था और बहुत ही अच्छी जंगा है आप जाईए घूम के आ होगा यहां पर आपको रैट पैंडा critically endangered लेगा ओके यहां पर रैट पैंडा critically endangered है और यह काफी इंपोर्टेंट है भी रिसेंट के लिए क्यों कि 2018 में इसको यूनिस को ने अपने अपने ले लिए मैंने बाइस फेर प्रोग्राम में इसलिए काफी इंपोर्टेंट है 2018 में इसको यूनिस को ने अपने अपने ले लिए कंचंजंगा बाइस फेर रिजर्व को अब हम और राइट में चलते है राइट में चाया हमारे पास यह कौन सा स्टेट है गाईज यह असम असम में आपके दो बाइस फेर रिजर्व एक मानस एंडी बू साइक होगा इहां पर भी आपको रेट पैंडा रेट पैंडा काफी मतलब अंदेंजेर स्पीजी आ यहां पर काफी अंदेंजेर स्पीजी स्चेहां पर एट पन और साथ-साथ गोल्डन लंगूर स्वाइफ गॉल्डन लंगूर ठीक है स्टुनेंट्स असम में कौन कौन से दो है मानस एंड डीबु साइक होबा इसी के ऊपर हम देखते हैं अरुनाचल परदेश अरुनाचल परदेश में दिहांग दिवांग यह वहां पर एक वैली भी है तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं कि दिहां प्रद्ट कर लेते हैं यह है भी घाल लिया में आपका है नोक्रेक बायोस फिर जब और इसी के नीचे और हम आते हैं यह वैस्ट बंगॉल वैस्ट बंगॉल में सुन्दरवन तो आपने सुना ही होगा सुन्दरवन किसलिए फेमस होता है रोयल वैंगॉल टाइगर के इसी के नीचे और हम आते तेलांगना में आपका शेषा चलम और फिर और हम नीचे आते हैं नीलगिरी हमने देख लिया है नीलगिरी बायोस फेर रिजर्व है अगस्तमलाई एक पीक भी है आप देख भी सकते हैं अपने माउंटेन वाले रिजन में मैप में अगस्तमलाई बाइस फेर ठीक है यहां पर भी लाइन टेल मकाक क्रिटिकली एंडेंजर्ट हैं ओके और जो लास्ट जो इंडियन टेरिट्री पे में इंडियन टेरिट्री पे जो लास्ट बाइस फिर बचा है वह सोई लास्ट निया भी और भी बचे एक है यह रन ओफ कच जो आपको नाम से पता चल गया होगा कि यह गुजरात में ओगा ठीक है यह गुजरात में रन ओफ कच यह बहुत फेमस है यहां पर दो चीजे काफी जादा मतलब काफी का अग्जाम में भी काफी बार आ चुकी है वह है एक है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यह पक्षी है और एक है वाइल एस इंडियन वाइल डैस ओके यह दो स्पीसीज है जो कि यहां पर क्रिटिकली अंडिंजेट है अब हम चलते हैं इंडिया के बिल्कुल बीच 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 है एंपी एंपी की बात करते तो यहां पर पंचमनी बाइस फिर रिसर्व जहां पर आपको जाइंट स्कुरेल मिलती है अगर आपको याद हो ठीक है लेकिन अब हम बात करें पंचमनी निशनल पाग यहां पर भी फ्लाइंग स्कुरेल मिलती है ठीक है और यहां पर 12다 यहowego पंना आप आपको पता भी होगा पंना जो यह वह दायमेंड के लिए काफी फेमस होता है काफी फेमस जंगा यह लेकिन अचानक मारा अमरकंटक यह मैक्सिम्म 36 गड़ में है लेकिन कुछ पार्ट इसका एंपी में भी है तो यह यह दो स्टेट्स में है अचानक क्मारा अमरे कंटेक्ट MP and 36 क्लिर है सबको तो चलिए अब हम आगे चलते हैं अब यह तो हो गई समय Nand की सारे बाहिस और अलग है एक हर अवर इस एड़िया में यहां पर फिल नाडू और शृलंगा के बीच में गल्फ मंनार नाम यहां पर जो प्रिटिकल यंडिन्जें यह वह कौन्सक्राइब रिंस क्वास का दूसरा नाम होता है वह क्या हैं आप में What ने में बढ़ाइए यह काफी इंपोर्टंट यह और क्यों इंपोर्टेंट रहे हैं कि एक्जाम में पूछा भी जा चुका है और एक जो बायस फिर वह आइलेंड पे अब वह कौण सा इलेंड है वह अन्डावने निकोबार आयएलेंड यह रहा ग्रेड निकोबार बाइस इसवार्ट्रीजर्व यहां कोन्सी स्पीजेश क्रिटिकल एंड इंजर वह सौर्ट वाटर क्रोकोडाइल है कि वह दूबरेशन वां क्रोकोडाइल यह यहां पे स्प्राइट इंजर भी। तो गाइज ख्लेर आपको यह सब मैंने बता दिये कि अब एक बार दुबारा का रिवीजन कर लेते हैं सबसे पहले हम देख लेता है यूनिस्कों की साइट सानमबर वन साइट कोन सी थी निलगरी बायस्फ़ेर रिजर्व जो 2000 में आई लेटेस्ट जो है वो कंचनजंगा बायस्फ़ेर रिजर्व दोज़ार अठार में और अगर हम सिर्फ बायस्फ़े एक बार दुबारा से उपर से नीचे तक रिवाइस कर लेते हैं सबसे पहले हम उपर से बात करते हैं स्टार्टिंग होती है हमारी हिमाचल पर देश से कोल्ड डैजर्ट उसके बाद है उसी के नीचे उतराखंड नंदा देवी बायोच फिर हम चलते राइट में सिक्किम की सबसे पहले हम दिखते है अहुरुनाचलपर्देश सबसे राइट में जहान दिवांग और एक बाइड आता है उसी के नीचे साइड असं में मानसाइड डीबूसाईक होगा असम के नीचे एक और स्टेट आता है जो है मिघालिया में है नो क्रैक फिर अब हम और नीचे आते हैं वेस्ट बंगाल की तरफ वेस्ट में संद्रवन के नीचे है सिंभली PaIA सिंभली पार के नीचे नीचे है सेशेचलम सीरेटा है उडीसा में चेला में एसी के नीचे अगर हम और साउत में आते हैं तो यहां हमें पानी के अंदर एक बायस फेर मिलता है जो है Gulf of मंदार Marine Biosphere Reserve और फिर अब हम लेफ्ट की तरफ चलते हैं लेफ्ट से स्टार्ट करते हैं इंडिया के लेफ्ट से गुजरात से हम स्टार्ट करते हैं गुजरात में है रन ऑफ कच एंड फिर रन ऑफ कच से हम थोड़ा राइट में आते हैं MP में MP में हैं पंच मनी एंपनना और एक है अचानक मारामर कंटेंग जो दो स्टेट्स में आता है MP एंड चतिसगर में अब हम दुवाला साउथ की त लगए करनाठ का टमिलनारु एन केरला एंड एक है इसके नीचे है अगस्त्रम अलिभायश्फेर अर्फी रिजर्व जो हाता है केरला में एक और एक आइलेंड वैस्फेर रिजर्व है जो है ग्रेट निकोबार बास फेर रिजर्व अ क्लेरा स्टूरेंट्स यह सबको इस के वालइब कि कलियर है किसी को कोई different estar किसे को कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शं सकते और गाइस आपको कि इसकोई लेनी जाए तो आप इन कॉंतेक्टस पे कें लिए हमारे कॉंटेक्टर नमबर में है चाहिए का कर सकते हैं शाक का ये लेक्चर यहीं तक था आप लोग पढ़ते रहें और अपनी सियरत का ध्यान रखिए